Stock market में पड़ गया है घमसान का रन, तेज़ी और मंदी की लड़ाई हो रही है। Bulls and bears are fighting. पिचासी हज़ार से बानवे हज़ार point all time high level touch कर चुकी है मार्केट, लेकिन ट्रेडर्स की जेब में कुछ नहीं आया। मार्केट को लग गया एक और झटका। क्यों तेज़ी हो रही है और क्यों मंदी हो सकती है, इसका मुकम्मल जायज़ा लेंगे और लॉजिकल रीजनिंग पे डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो बहुत अहम है, इसे आखिर तक देखना मत भूलिएगा और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली उसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Shakil Anwer Kamal और हाजिर खिदमत हूं आपके सामने stock market का वीकली राउंड अप लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि इस हफ्ते stock market ने अपना ऑल टाइम हाई नया लेवल ब्रेक किया और 92,000 के लेवल पर KSE100 index पहुंच गया। इस लेवल पर पहुंचने में लास्ट वन वीक के अंदर 85,000 टू 92,000 तक का जो सफ़र है, इसमें हैवी वेट्स का बहुत बड़ा किरदार है। और आप सब जानते हैं कि फौजी fertiliser, United Bank, PPL, OGDC, PSO, इन सब ने बहुत कंट्रीब्यूट किया है इंडेक्स की इस बढ़ोतरी के अंदर। और इसकी वजह से ये भी समझा जाता है कि ओवरऑल जो मार्केट का जो परसेप्शन है उसके अंदर काफ़ी तज़ाद पाया जाता है और मार्केट में लोगों के हाथ में बहुत सारा माल पड़ा हुआ है और उनके शेयर्स की कीमतों में इजाफा नहीं हो रहा। इसके बावजूद कि मार्केट 92,000 का ऑल टाइम हाई टच कर चुकी है, इस पर शकूक व शुबहात भी किए जा रहे हैं कि ये मैनिपुलेटेड तो नहीं है, क्योंकि माशी अशारिये तो बेहतर हैं लेकिन कुछ मंदी की रीज़न्स भी हैं। उन मंदी की रीज़न्स का हम आखिर में जायज़ा लेंगे, वो बड़ी वैलिड और लॉजिकल रीज़न्स भी हैं। पहले ये बताना चाहूँगा मैं आपको कि मार्केट क्यों बढ़ रही है और ऑल टाइम हाइज क्यों ब्रेक कर रही है, और उसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो है शरह सूद में मुतवक्को कमी। चार नवंबर को होने वाली स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंदर कई लोग कहते हैं कि बहुत इमेंस ड्रास्टिक कट हो सकता है, मगर मेरे ख्याल से डेढ़ दो फीसद का ही कटौती मुमकिन है और इसकी बुनियाद पर मार्केट बढ़ रही है। Interest rate is the key factor for the last six seven eight months, जो कि मार्केट को बुलंद से बुलंद तर लेवल पर लेकर के जा रहा है। शरह सूद में कमी यकीनन stock market के लिए अच्छी खबर होती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि माशी अशारिये बेहतर हो रहे हैं। यकीनन आईएमएफ की डील के बाद से पाकिस्तान के माशी अशारियों में बेहतरी की तवक्को की जा रही है और ख़ास तौर पर इन्फ्लेशन नंबर्स, सीपीआई नंबर्स में कमी होती हुई नज़र आ रही है और गुज़िश्ता हफ्तों में जो इन्फ्लेशन टेन परसेंट से नीचे आ गया है, सेवन परसेंट, एट परसेंट तक की बातें कर रहे हैं। इसके अलावा जो ट्रेजरी बॉन्ड्स की और टी बिल्स की जो यील्ड है उसमें भी नुमायाँ कमी हो रही है, जो कि इस इम्कान को तक़वियत दे रही है कि शरह सूद में कमी होगी। पाकिस्तान के माशी हालात में कुछ बेहतरी के आसार नज़र आए हैं और पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट खसारा है वो भी कम होता हुआ नज़र आ रहा है। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में भी रीज़नेबल इजाफ़ा होता हुआ नज़र आ रहा है। पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी की उम्मीदें बढ़ रही हैं क्योंकि पाकिस्तान के हुकूमती अहलकार इस वक्त सऊदी अरब, चाइना के साथ भी निगोशिएट कर रहे हैं कि वो मज़ीद लोन्स में इजाफ़ा करें पाकिस्तान के, और उन्होंने जो पैसे पाकिस्तान को ऑलरेडी दिए हुए हैं उसकी तवील मुद्दत को मज़ीद इजाफ़ा किया जाए, वापसी को लौटाने की मुद्दत में इजाफ़ा किया जाए और मज़ीद सरमायाकारी की राह हमवार करने की कोशिशें की जा रही हैं। इसमें एस I F C का किरदार भी बड़ा कलीदी है और पाकिस्तान की एग्रीकल्चरल सेक्टर के अंदर, माइंस एंड मिनरल सेक्टर के अंदर, I T sector के अंदर और दीगर इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर हम सरमायाकारी की तवक्को कर रहे हैं। Stock market में तेज़ी की एक अहम वजह पाकिस्तान की लिस्टेड कंपनीज के corporate earrings भी हैं और गुज़िश्ता सहमाही के अंदर जो कि जुलाई टू सितंबर ताज़ा तरीन गुजरी है, इसके अंदर कुछ कंपनीज के रिजल्ट्स बहुत अच्छे भी आए हैं, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर थोड़ा बाइंग यूफोरिया रहता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले हफ्तों के अंदर हुकूमती सतह के ऊपर बड़ी ग्रिप मजबूत नज़र आ रही है, जब से छब्बीसवीं आइनी तरमीम का मामला हुआ है और उसके बाद से सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो ट्रांजिशन ऑफ पावर हुई है, उससे ऐसा लगता है कि हुकूमत मजबूत है। तो इस हवाले से मार्केट के अंदर एक सरमायाकारी का कॉन्फिडेंस क्रिएट होना नेचुरल नज़र आ रहा है। अब क्या होगा? यकीनन इस लेवल के ऊपर जो घमसान का रन पड़ा हुआ है, एक एक दिन के अंदर मार्केट दो दो हज़ार पॉइंट मूव कर जाती है और बारह बारह सौ, चौदह चौदह सौ पॉइंट की तेज़ियां हो रही हैं, इतनी स्पाइक्स आती हैं, इसकी क्या वजह है? इतनी घबराहट क्यों है? इतनी ज़्यादा तेज़ी एक दिन में क्यों हो रही है? सस्टेनेबल है ये? ये एक क्वेश्चन मार्क है। इसलिए कि मार्केट के अंदर इस वक्त मंदी की फोर्सेस भी हैं, बुल्स के साथ साथ बियर्स भी इस वक्त डोमिनेट करते हुए नज़र आ रहे हैं। बुल रन तो है ये, लेकिन इस वक्त मुझे बियर्स सर उठाते हुए नज़र आ रहे हैं और काफ़ी वैलिड रीजंस हैं उनके पास। आइए जायज़ा लेते हैं कि मंदी का क्या कारण हो सकता है इस बाज़ार के अंदर। सबसे अहम बात यह है कि गुज़िश्ता आठ हफ्तों के अंदर गोरे ने 125 मिलियन डॉलर का माल बेचा है। यस, फॉरेन फंड्स ने 125 मिलियन डॉलर के वर्थ के शेयर्स मार्केट में फ़रोख्त किए हैं। फॉरेन फंड्स का सेल करना मायने रखता है बाज़ार में, और उन्होंने क्यों बेचा है, उन्होंने क्यों मार्केट से अपना पैसा पुल आउट किया है।
हालांकि उनका सारी सेलिंग एब्जॉर्ब कर ली लोकल म्यूचुअल फंड्स ने, इंश्योरेंस कंपनीज ने, इंस्टीट्यूशंस ने और हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स ने। और इसमें इंडिविजुअल्स ने बहुत ज़्यादा हाथ में ऐसा लगता है कि माल भी है उनके पास, और इसी वजह से जो वीक होल्डर्स की तादाद बढ़ती हुई नज़र आती है, जिससे मार्केट में घबराहट आ जाती है क्योंकि वो ज़्यादा देर सस्टेन नहीं कर पाते। दूसरी अहम वजह यह है कि बहुत सारी corporate earrings कंपनीज़ की, मुतअद्दिद कंपनीज़ की ख़राब आई हैं। इस सहमाही के अंदर मैं अपनी पिछली वीडियो में आपको रिफाइनरीज़ के नुकसानात से आगाह कर चुका हूं जो इस सहमाही में आए हैं, और दीगर कंपनीज़ के जैसे एयर लिंक के, पीएसओ के और आपके सीमेंट के भी कुछ कंपनीज़ के नफ़े इतने अच्छे नहीं आए, ऑटो सेक्टर के नफ़े इतने अच्छे नहीं आए और इवन कुछ बैंक्स के मुनाफे भी काबिल कदर नहीं हैं, जिसकी वजह से सरमायाकार सोचता है कि इस लेवल के ऊपर या इस प्राइस के ऊपर ये शेयर ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए, क्योंकि प्राइस टू अर्निंग रेशो भी देखनी है और earning per share of the company जो है अगर वो कम हुई है तो क्यों इस लेवल के ऊपर कोई बाइंग करेगा। एक बहुत अहम बात, अभी मार्केट हब पावर के, लाल पीर के और दीगर आईपीपीज़ के झटकों से निकल नहीं पाई थी। अभी उस नुकसानात के ज़ख्म ताज़ा ही हैं कि मार्केट में PIA ने एक और झटका दे दिया। जी, PIA जो कि ज़रूरी है प्राइवेटाइज़ करना, आईएमएफ की शर्त भी है और पाकिस्तान की Privatization कमीशन की अव्वलीन लिस्ट के ऊपर है और गुज़िश्ता कई महीनों से इसका प्रोसेस जारी है। आप जानते ही हैं कि छः बिड्स ने, छः कंपनीज़ ने अपना लेटर ऑफ इंटरेस्ट शो किया था पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की Privatization के लिए, और गुज़िश्ता रोज़ होने वाले जो बिडिंग प्रोसेस में सिर्फ एक कंपनी ने अपनी बिड डाली है, एक कंपनी ने बोली लगाई, और वो भी Privatization कमीशन की जो मतलूबा प्राइस थी पिचासी अरब रुपए की for the sale of 60% stake of PIA, सिर्फ 10 अरब रुपए, ओनली 10 बिलियन रुपीस की बिड मौसूल हुई है, और वो भी सिर्फ एक कंपनी की। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि हमारे इदारों की हालत क्या हो चुकी है कि इसको ख़रीदने में कोई भी पोटेंशियल इन्वेस्टर इंटरेस्टेड नहीं है, और इस इदारों की इंडिविजुअल कारकर्दगी इतनी ख़राब है कि जिसकी बुनियाद पर रियासत की नाकामी का सबब बनती है ये। और यही हालत है कि इस वक्त आप स्टील मिल स्क्रैप कर दी गई और PIA की Privatization खटाई में पड़ती हुई नज़र आ रही है। अब होगा क्या, एक बिडर है। दूसरी बात, लोएस्ट तरीन बिड आई है, यानी कि 10 अरब रुपए की। अरे 14 अरब रुपए में तो पाकिस्तान होटल डेवलपर्स ने रीजेंट प्लाजा बेचा है जी, एस I U T ने जो ख़रीदा 14 अरब रुपए में एक होटल बिल्डिंग सिर्फ और सिर्फ शारा फैसल कराची में जो है वो 14 अरब रुपए में बिकी है। और PIA जो कि नेशनल कैरियर है उसके लिए सिर्फ 10 अरब रुपए की, वो भी एक कंपनी से बिड आई है। अब इस सूरत हाल में या तो इस प्रोसेस को मनसूख कर दिया जाएगा और दोबारा से बिड्स मांगी जाएंगी, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि इसी कंपनी को बिड रेज करने के लिए कहा जाए, लेकिन उनका स्टेटमेंट भी ऑलरेडी आ चुका है कि हम अपनी बिड बहुत असेसमेंट और बहुत ज़्यादा वेरीफाई करने के बाद कर चुके हैं and we stand to our price. तो इस सूरत हाल में बहुत ही ज़्यादा शकूक व शुबहात जन्म लेंगे अगर इनको दे दिया जाएगा, कंट्रोवर्सीज क्रिएट होंगी। अब अगर इसको मनसूख कर दिया जाता है तो फिर कब दोबारा से प्रोसेस आगाज़ होगा, कितने लोग इंटरेस्ट लेंगे या नहीं लेंगे, it's a million dollar question. और फिर ये मामला खटाई में कितने अरसे तक पड़ा रहेगा, साथ साथ आईएमएफ का प्रेशर अपनी जगह पर रहेगा। एक अहम बात यह है कि जी मार्केट में शरह सूद कम हो रहा है, लेकिन मंदी करने वालों के पास ये रीज़न है कि 22 फ़ीसद से साढ़े सत्रह फ़ीसद हो चुका है शरह सूद, और गुज़िश्ता एक साल में हमारी मार्केट तकरीबन साठ पचास साठ फ़ीसद बढ़ चुकी है इसी शरह सूद की कमी को लेकर के। इस बुनियाद पर हमने मार्केट को बढ़ाते चले गए हैं, लेकिन इंटरेस्ट रेट तो सिर्फ साढ़े सत्रह परसेंट आया है। और ये जो लोग कह रहे हैं कि जी सिंगल डिजिट में आ जाएगा, ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होता हुआ फ़ौरन नज़र नहीं आ रहा, हनूज़ दिल्ली दूरस्त। एक अहम बात मेरे ख़्याल में वो ये भी समझी जा रही है कि ईरान और इज़राइल का जो कॉन्फ्लिक्ट है अब वो डायरेक्ट हो गया है, और इसके अंदर अगर मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल मज़ीद हीट अप होती है और बढ़ती है, ये जंग के बादल अगर बढ़ते हैं तो यकीनन ये ख़ित्ते के ऊपर ही नहीं पूरी दुनिया की मईशतों पर असर डालेंगे। तो पाकिस्तान की stock market इसके लिए भी कॉशियस बिहेव कर रही है। Last but not the least, नवंबर में अमेरिका के इलेक्शंस भी हैं और अमेरिका के अंदर इलेक्शंस बहुत दुनिया के अंदर मायने रखते हैं, क्योंकि दुनिया की इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिनेरियो के अंदर अमेरिका के इलेक्शंस के बाद क्या तब्दीलियां रूनुमा होंगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि पाकिस्तान के जो सियासी हालात हैं वो बहुत अहम किरदार अदा करते हैं पाकिस्तान की माशी और stock market की कारकर्दगी पर। गुज़िश्ता एक डेढ़ साल से जो पॉलिटिकल अनरेस्ट कम होता हुआ नज़र आया, इसी की वजह से मार्केट बढ़ती भी रही। अब सुना है कि इस्टेब्लिशमेंट और imran khan की कुर्बत बढ़ रही है या कुछ आइस ब्रेक हुई है। ये अगर सियासी गैर यकीनी की सूरत हाल बढ़ेगी तो मार्केट का क्या होगा।
मेरा मकसद सिर्फ आपको डराना नहीं है, मेरा मकसद किसी भी किस्म की कंट्रोवर्सी में आपको डालना नहीं है। मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ हकायक बयान करना है और तस्वीर के दोनों रुख आपके सामने पेश करना है। फ़ैसला आपका है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।